mafiya Atiq Ahmed के बाद क्या अब mukhtar अंसारी की है बारी? राजूपाल हत्याकांड से भी बड़ा है कृष्णानंद राय मर्डर केस। कृष्णानंद राय को ए के फोर्टी सेवन से मारी थी 500 से भी ज्यादा गोलियां। उत्तर प्रदेश, जो कभी गुंडाराज के लिए जाना जाता था, उसे अपराध मुक्त करने का बीड़ा उठा चुके हैं राज्य के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। सरकार के आदेश के बाद राज्य से छोटे मोटे गुंडे मवाली समेत राज्य के बड़े माफियाओं पर भी लगातार शिकंजा कसा जा रहा है। एक तरफ सालों तक यूपी में माफिया राज चला चुके atiq ahmed और मुख्तार अंसारी के गैंग को कमजोर किया जा रहा है, तो दूसरी तरफ अदालत भी इनके गुनाहों के लिए सजा मुकर्रर कर रही है। atiq ahmed को उमेश पाल हत्याकांड मामले में उम्र कैद के बाद साबरमती जेल भेज दिया गया है। अब अगली बारी मुख्तार अंसारी की हो सकती है। atiq ahmed ने जिस तरह राजूपाल की हत्या करवाई थी, उसी तरह मुख्तार अंसारी पर भी कृष्णानंद राय की हत्या करने का आरोप है। मुख्तार अंसारी पिछले तेरह साल से जेल में ही है और उस पर एक दो नहीं चालीस से ज्यादा मामले दर्ज हैं। लेकिन जिस गुनाह की बात हम कर रहे हैं वो जल्द ही माफिया मुख्तार अंसारी के लिए बड़ी मुसीबत बन सकता है। कृष्णानंद राय हत्या मामले में साल 2012 में गाजीपुर की एमपी एमएलए कोर्ट में gangster एक्ट के तहत शुरू हुए ट्रायल पर आज सुनवाई पूरी हो चुकी है। इस केस में मुख्तार अंसारी और उसका भाई अफजल अंसारी आरोपी हैं। 15 अप्रैल यानी ठीक 15 दिन बाद इस पर अदालत अपना फैसला सुनाएगी। कृष्णानंद राय हत्याकांड भी बिल्कुल राजूपाल हत्याकांड की तरह ही चुनावी रंजिश और गुंडागर्दी का नतीजा है। बस फर्क इतना है कि राजूपाल को atiq ahmed ने मरवाया, जबकि कृष्णानंद की हत्या का आरोप मुख्तार अंसारी पर है। पहले हम आपको ये बताते हैं कि कृष्णानंद राय थे कौन और मुख्तार अंसारी को उन्हें रास्ते से हटाना इतना जरूरी क्यों हो गया। ये कहानी शुरू होती है यूपी के 2002 विधानसभा चुनाव से। कृष्णानंद राय मोहम्मदाबाद सीट के लिए bjp के विधायक थे। इस सीट से मुख्तार अंसारी का भाई अफजल अंसारी भी लड़ रहा था। इस सीट पर सालों से मुख्तार अंसारी के परिवार का कब्जा रहा था, लेकिन उस विधानसभा चुनाव में bjp विधायक कृष्णानंद राय ने अफजल अंसारी को मात दी थी। अपने भाई की हार मुख्तार अंसारी को पची नहीं। जनता ने जो फैसला दिया वो यूपी के इस माफिया को पसंद नहीं आया। साल 2005 की बात है। 29 नवंबर के दिन कृष्णानंद राय गाजीपुर में एक लोकल क्रिकेट टूर्नामेंट का उद्घाटन कर अपने काफिले के साथ वापस लौट रहे थे। वापस लौटते हुए उनका काफिला बसनिया चट्टी के पास पहुंचा, जहां हमलावर पहले से घात लगाए बैठे थे। bjp विधायक के काफिले पर ए के फोर्टी सेवन से 500 राउंड फायर किए गए। कृष्णानंद और उनके साथ चल रहे सात लोगों को गोलियों से भून डाला गया। इस हत्याकांड से उत्तर प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरा देश दहल गया था। उस वक्त मुख्तार अंसारी जेल में बंद था। दरअसल कुछ दिन पहले ही मुख्तार पर मऊ में हिंसा भड़काने के आरोप लगे थे और फिर मुख्तार ने खुद सरेंडर कर दिया था। इसके बाद मुख्तार को जेल भेजा गया था। कहते हैं ये पूरा हत्याकांड मुख्तार अंसारी की प्लानिंग का एक हिस्सा था। जेल में बैठकर मुख्तार अंसारी ने लिखी थी कृष्णानंद राय की हत्या की स्क्रिप्ट। मुख्तार अंसारी के कहने पर ही उसके शार्प शूटर मुन्ना बजरंगी और अतीक उर रहमान ने कृष्णानंद की हत्या करवाई थी।
इसी मामले में अब पंद्रह दिन बाद कोर्ट अपना फैसला सुनाएगी। इस पूरी कहानी को सुनकर आपको क्या लगता है, क्या कोर्ट माफिया मुख्तार अंसारी को फांसी की सजा सुनाएगा या फिर वो उसे बरी कर दिया जाएगा? हमें कमेंट कर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Bureau report, UPN TV.